नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ धनु लगन व मिथुन राशि के लिए वर्ष 2022 का राशिफल। सबसे पहले आप सबको नव वर्ष की बधाई। वर्ष 2022 आपके लिए शुभ जाए। आपके जितने रुके हुए काम हैं वो सब वर्ष 2022 में पूरे हो जाएं और आप सबका स्वास्थ्य अच्छा रहे। अब हम बात करते हैं कि धनु लगन व मिथुन राशि के लिए वर्ष 2022 कैसा जाएगा। धनु लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जन्म कुंडली में जो पहला भाव है इसको हम लगन कहते हैं। अगर वहाँ नौ नंबर का अंक लिखा है इसका अर्थ है आपका धनु लगन है। और चंद्रमा इसके ठीक सामने सप्तम भाव में बैठा है तीन नंबर में, इसका अर्थ है आपकी मिथुन राशि। यानी आपका कॉम्बिनेशन अगर धनु लगन व मिथुन राशि का बनता है तो आप ये वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। धनु लगन व मिथुन राशि के लिए वर्ष 2022 कैसा जाएगा? मेरा ये मानना है कि धनु लगन व मिथुन राशि के लिए वर्ष 2022 बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि वर्ष 2022 में एक समय ऐसा आने वाला है कि जब धनु लगन और मिथुन राशि के जातक बहुत अधिक लाभ की स्थिति में रहेंगे। वो समय होगा उनतीस अप्रैल 2022 से 12 जुलाई 2022 के बीच में। उनतीस अप्रैल को शनि महाराज मकर राशि को छोड़कर कुंभ राशि में आपके तीसरे भाव में आ जाएंगे। तीसरे भाव का शनि हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट देता है, बढ़िया रिजल्ट देता है। और मिथुन राशि से अभी जो आपकी शनि की ढैया चल रही थी कि शनि महाराज मकर में चल रहे थे, वो भी उनतीस अप्रैल को मकर छोड़ देंगे और कुंभ में आ जाएंगे। तो यानी आपके ऊपर ढैया का प्रभाव नेगेटिव हो जाएगा। शनि महाराज यहाँ से पॉजिटिव हो जाएंगे और यहाँ से शनि महाराज की नेगेटिविटी खत्म हो जाएगी। तो मेरा ये मानना है कि आपके लिए कैरियर के लिए वर्ष का जो महत्वपूर्ण समय निकल कर आ रहा है, जब आपके वो सारे काम हो सकते हैं जो लंबे समय से रुके हुए थे, वो निकल कर आ रहा है उनतीस अप्रैल 2022 से 12 जुलाई 2022 के बीच में, जब शनि महाराज आपके लिए पॉजिटिव होंगे, गुरु भी पॉजिटिव होंगे और आपके ऊपर जो है शनि के ढैया का भी प्रभाव नहीं होगा। तो कामों की आपकी गति बढ़ेगी, जो ढैया के कारण काम रुक रही थी, काम की आपकी बाधाएं दूर होंगी। अगर आप कैरियर से जुड़ा कोई निर्णय लेना चाहते हैं तो अप्रैल से जुलाई के बीच में लें। अगर आपके पास जॉब नहीं है तो आपको इस समय जॉब मिल सकती है। आप अपनी वर्तमान जॉब को बदल सकते हैं। अगर आप अपनी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और इस समय आपका परीक्षा होती है या रिजल्ट आता है तो वो आपके लिए पॉजिटिव आएगा। तो यानी जॉब के लिए, कैरियर के लिए समय काफ़ी अच्छा है। उसके बाद भी समय की स्थिति तो बढ़िया रहेगी, समय में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वर्ष का ये एक शुभ समय रहेगा उनतीस अप्रैल बाईस से बारह जुलाई 2022 के बीच में। वैसे अगर हम कैरियर के हिसाब से बात करें तो साधारण रूप से समय सही चलता रहेगा। वर्ष के आरंभ में काम की गति सही रहेगी। जनवरी, फरवरी, मार्च में काम आपके चलेंगे, लेकिन आप देखेंगे अप्रैल से जुलाई के बीच में काम आपके तेजी से होंगे। जो काम आपके लंबे समय से रुके हुए थे, जैसे कोई प्रोजेक्ट रुका हुआ था, जैसे कहीं आप कंस्ट्रक्शन में हैं, कोई प्रोजेक्ट रुका हुआ था या आपका कोई सौदा रुका हुआ था, व्यापार में आप कोई नया काम करना चाहते थे, कोई डील होनी थी, तो वो सब चीज़ें आपको बड़े आसानी से मिल जाएंगी। और इसके अलावा क्योंकि धनु लगन से देवगुरु बृहस्पति चौथे भाव में चल रहे हैं, चौथे भाव का गुरु मकान का बहुत अच्छा योग बनाता है, तो आप अगर चाहें तो इस वर्ष मकान को प्लान कर सकते हैं, प्रॉपर्टी में अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं। और वर्ष 2022 में अगर आपकी जो महादशा है वो गुरु की, मंगल की या शुक्र की चल रही होगी तो आपको मकान बनाने में या प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने में बहुत आसानी होगी। फाइनेंस के हिसाब से समय बहुत बढ़िया जाने वाला है। वर्ष का जब आरंभ होगा तो देवगुरु बृहस्पति की लाभ भाव पर दृष्टि होगी और यहाँ पे भी बाद में भी केतु एकादश में आ जाएंगे, यानी फाइनेंस के हिसाब से आपका काम नहीं रुकना। फाइनेंस के लिए आपके पास ऑलरेडी शनि महाराज पॉजिटिव हैं ही मकर राशि में और उनकी एकादश भाव पर दृष्टि है। फाइनेंस के नए जरिए आएंगे और अचानक ही आपको अप्रैल के बाद कहीं से रुका हुआ पैसा भी आने की संभावना बढ़ेगी, अचानक धन लाभ की संभावना बढ़ेगी। तो आपकी धन की पोजीशन अच्छी रहेगी, इसलिए अगर आप चाहें तो आप मकान में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दाम्पत्य सुख बढ़िया रहेगा, क्योंकि वर्ष 20 और 21 में जो मिथुन राशि के जातकों को कोई परेशानी रही थी वो इस परेशानी इस वर्ष नहीं रहेगी। पति पत्नी में आपस में सामंजस्य रहेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए सप्तमेश गुरु अपनी स्वराशि में रहेगा, जिसके कारण दाम्पत्य सुख में कोई प्रॉब्लम नहीं है। व्यापार के लिए समय अच्छा है। व्यापार के आपके पास नए मार्ग आएंगे, विशेषकर अप्रैल से जुलाई के बीच में। आप अगर संतान प्लान करना चाहते हैं तो स्टार्टिंग के आपके पास समय है, जनवरी फरवरी मार्च में आप संतान प्लान कर सकते हैं। इस समय संतान से जुड़ी खुशखबरी मिल सकती है। भाग्य भी आपका इस वर्ष बली रहेगा। अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे। तो मेरा ये मानना है कि धनु लगन और मिथुन राशि के लिए वर्ष काफ़ी अच्छा है। आपके कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएं इसमें घट सकती हैं, उसमें भी विशेषकर ये समय आपके लिए बहुत शुभ है। उनतीस अप्रैल से लेकर 12 जुलाई 2022 के बीच में अगर आप अपने कैरियर से जुड़ा कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेते हैं, जॉब बदलने का या कहीं कोई व्यापार शुरू करने का या किसी नए काम की शुरुआत का, तो आपको निश्चित रूप से फायदा होगा। और अप्रैल 2022 के बाद आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके कामों की गति बढ़ने लगी और वो कामों की गति आपकी दिसंबर तक बढ़ रहेगी, जिसका अप्रैल से जुलाई के बीच में काम आपके तेजी से होंगे। तो मेरा यह मानना है कि धनु लगन और मिथुन राशि के लिए ये वर्ष बासठ परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। अब ये बासठ से पैंसठ भी हो सकता है, बशर्ते आपकी दशाएं पॉजिटिव हुई, और ये बासठ से अट्ठावन या साठ भी हो सकता है अगर दशाएं नेगेटिव हुई। लेकिन तब भी क्योंकि सिक्सटी परसेंट के करीब एवरेज आ रहा है, तो मेरा ये मानना है कि अगर आप धनु लगन और मिथुन राशि के जातक हैं तो वर्ष भर आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। कैरियर आपका बढ़िया चलेगा, दाम्पत्य सुख मिलेगा, पारिवारिक वातावरण अच्छा रहेगा, भाग्य आपका बली रहेगा। और अप्रैल से जुलाई के बीच में आपके वो काम भी पूरे हो सकते हैं जो आपके लंबे समय से रुके हुए थे, क्योंकि उस समय आपके ऊपर शनि की ढैया का प्रभाव नहीं होगा, तो आप अपने को बेहतर महसूस करेंगे और सही ढंग से सही निर्णय ले पाएंगे। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि धनु लगन व मिथुन राशि के लिए वर्ष 2022 कैसा जाएगा। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।